बोर्ड के class 10th के सभी विद्यार्थी, लो जी आपका आज मैं सुबह जो आपका पेपर आने वाला है 16 सितंबर का, वो पेपर बताने वाला हूं। यहां से आप तो ध्यान से समझ लीजिएगा, अच्छे से कंप्लीट कर लो। जिन बच्चों को भरोसा है ना वो आप मेहनत करके याद कर लो अच्छे से, ठीक है भैया। अब आगे आपकी मर्जी, जिनको नहीं है वो भले वीडियो मत देखो, यहीं से चले जाओ। भारत में सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? तो केरल है। इनमें से कौन सी रबी की फसल है? चना। सब जानते हैं, हर एक बच्चा जानता है रबी यानी कि चना मसूर जब बोनी करते उसे कहते रबी की फसल, ठीक है, चना हो गया। प्राथमिक क्षेत्र की जो गतिविधि है वो है गन्ने से शक्कर का बनना। गांधी जी ने जो साबरमती आश्रम बनाया था वो थोड़ा यहाँ पर रोंग मैंने लगा दिया, 1915 इसका राइट ऑप्शन रहेगा, ठीक है। सरकार का कौन सा रूप बेहतर है? अराजकता। भारत का प्रमुखतम आयात वस्तु करते हैं, आयात का मतलब है भारत बाहर से जो मंगाता है वो है खनिज तेल, ठीक है। इसलिए पेट्रोल और डीजल के भाव मोदी जी ने बिल्कुल साफ डेढ़ सौ रुपए कर दिए, एक बार और जीता देना दो सौ रुपए पेट्रोल हो जाएगा, ठीक है। हाँ चलिए, औसत आयु को प्रति व्यक्ति आयु भी कहा जाता है। कपास नए युग का पहला प्रतीक है। भारत में सड़क जाल लगभग छप्पन आ जाएगा। महिला साक्षरता प्रतिशत जो है चौवन प्रतिशत है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बैंकों का बैंक। अब अगला देखते हैं, लेटेराइट मृदा अधिकतर गहरी तथा अम्लीय होती है, बिल्कुल राइट बात है। उन्नीस सौ बावन से नदी घाट परियोजनाओं के कारण वन क्षेत्रों को साफ करना पड़ता है, सत्य है। 1805 में फ्रांसीसी की क्रांति हुई थी, गलत बात है, ठीक है। यहां से देखिए आप। और भारतीय संघ की कई इकाइयों को बहुत ही कम अधिकार प्राप्त है, सत्य बात है, ये सत्य सत्य आप कर लेना। जोड़ी की बात करूं तो समझा देता हूं, सॉरी जोड़ी तो हो गई, एक वाक्य में उत्तर है। नवीन जलोढ़क का स्थायी नाम क्या है? खादर कहते हैं। जो नई जलोढ़ है ना उसे कहते हैं खादर, और पुराने जलोढ़ कहते हैं बांगर, ठीक है। साइमन कमीशन कब भारत पहुंचा था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में, ठीक है, उन्नीस सौ अट्ठाईस में लिख सकते हैं आप चाहो तो। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी है? 73 परसेंट। भारत में स्थानीय शासन के लिए कितने लोग चुने जाते हैं? 36 लाख। निजी क्षेत्रों को के एक उद्योग का नाम बताइए, टिस्को। भारत में केंद्रीय सरकार की तरफ से करेंसी नोट कौन जारी करता है? भारतीय रिजर्व बैंक। भारत में पाई जाने वाली मिट्टियों के नाम बताइए। मृदा अपरदन से क्या तात्पर्य, संसाधन से क्या से, मृदा संरक्षण से आप क्या समझते हैं? यही प्रश्न हूबहू आपके आने वाले हैं। जिन बच्चों को अच्छे से तैयारी करनी है कर सकते हैं, आप अच्छी मेहनत कर लेना, ये प्रश्न ही आपके परीक्षा में आएंगे, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको सारी चीजें नजर आ जाए। ये स्क्रीनशॉट लो फटाफट आप तो। ये यहाँ से रूढ़िवाद से क्या से फ्रेडरिक सारियो कौन था? रोलेट एक्ट ठीक है, गठबंधन सरकार का क्या अर्थ है, समरूप समाज से क्या से देख लीजिए आप तो फटाफट से स्क्रीन शॉट लो, समय आपके पास बहुत ही कम बचा हुआ है, जितने हो सकते हैं याद कर लो। और हाँ, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी आपको, क्यों? क्योंकि वार्षिक परीक्षा थोड़ी है ये यार कि आपका रिजल्ट बिगड़ जाएगा, फेल भी हो जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं। वैसे आप दो चार प्रश्न भी रट लोगे और दो चार सही विकल्प आप अच्छे से कंप्लीट कर जाए, पास तो वैसे हो जाना है, ठीक है। चलिए, और हमारे भैया तो बहुत समझदार है, आसपास वाले बच्चों के पास से लिख के आ जाते हैं, ठीक है भैया। तो फेल होने का साहसा बिल्कुल मत करिए।